गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, प्रिय विद्यार्थीगण, आज इस लेक्चर में मैं आपको पाठ दो, हम भी बने महान, सेमेस्टर टू का पाठ दो, हम भी बने महान, यह समझाऊँगी। हम भी बने महान यानी हमें यहाँ जो महान व्यक्तियों के, महानुभावों के प्रसंग दिए गए हैं, जीवन प्रसंग दिए गए हैं, उनसे हमें कोई जीवन मूल्य, हमें प्रेरणा मिलती है। हमें जीवन कैसे जीना चाहिए उसकी प्रेरणा मिलती है, तो हम भी उनके जैसे महान बन सकते हैं। अगर उनके जीवन मूल्यों को हम भी अपनाएं तो हम भी उनकी तरह महान व्यक्ति बन सकते हैं। हम प्रस्तावना को देखेंगे। सीधे सादे कार्य एवं घटनाओं में कर्तव्य पालन, प्रामाणिकता, मानवता, अविरत अभ्यास आदि तत्व जुड़ने पर कार्य और कर्ता दोनों की गरिमा और महिमा बढ़ जाती है। सीधे साधे कार्य, घटना और कर्तव्य पालन, जैसे कर्तव्य का पालन करना, प्रामाणिकता, ईमानदारी, मानवता, इंसानियत, अविरत अभ्यास यानी सतत अथाह परिश्रम, अविरत अभ्यास आदि जो तत्व है, मूल्य है, उनके जुड़ने से कार्य और कर्ता, जो कार्य करते हैं वह और जो कार्य कर रहा है वह व्यक्ति, दोनों की गरिमा और महिमा बढ़ जाती है। प्रस्तुत इकाई में स्वामी विवेकानंद, गोपाल कृष्ण गोखले, सचिन तेंदुलकर और हजरत अली के जीवन के जुड़े कुछ प्रसंग दिए गए हैं। यह जो इकाई है इसमें हमें विवेकानंद, गोपाल कृष्ण गोखले, सचिन तेंदुलकर और हजरत अली, इनके जो जीवन प्रसंग हैं यहाँ दिए गए हैं, जिनसे हमें कोई सीख मिल सके, जिनमें उनकी महानता कुछ बुनियादी गुण दृष्टि द्रष्टव्य होते हैं, जिनकी जिनसे हमें उनकी महानता के बारे में समझ आता है। उनकी महानता, वे कितने महान थे, ये हमें सीखने मिलता है। कुछ बुनियादी गुण द्रष्टव्य होते हैं। यही गुण हमारे जीवन के लिए प्रेरणा पीयूष है। यही गुणों को अगर हम अपनाएं तो हमें जीवन जीने की प्रेरणा मिलती है। ऐसे गुणों को अपनाकर हम भी महान बन सकते हैं। जैसे इन महान व्यक्तियों ने अपने जीवन में इन गुणों को अपनाया, वैसे हम भी इन गुणों को अपनाकर जीवन जिए तो हम भी इनकी तरह महान बन सकते हैं।
हम पाठ को समझेंगे। पहला जो जीवन मूल्य है कर्तव्य, पहला गुण है कर्तव्य। मेले में सत सब खिलौने ले रहे थे। मेला था, वहाँ सब खिलौने ले रहे थे। तब नरेंद्र नामक एक लड़के ने दो रुपये का एक शिवलिंग खरीदा। नरेंद्र नाम का जो लड़का था उसने मेले में से दो रुपये का शिवलिंग खरीदा। सब भी उसके पास, अब भी उसके पास एक चवन्नी बची थी। अभी भी उसके पास एक चवन्नी बची थी। एक लड़के को रोते देखकर नरेंद्र ने उससे पूछा, क्यों रो रहा है? एक लड़का वहाँ मेले में रो रहा था, उसे रोते हुए देखकर नरेंद्र ने उससे पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? लड़के ने कहा, मेरे पास एक चवन्नी थी, कहीं गिर गई, अब मेरी माँ मुझे बहुत पीटेगी। लड़के ने रोते रोते कहा कि मेरे पास एक चवन्नी थी, वह कहीं गिर गई है, अब मेरी माँ मुझे बहुत पीटेगी, बहुत मारेगी। कोई बात नहीं, यह लो चवन्नी। नरेंद्र ने उसके पास जो चवन्नी थी उस लड़के को दे दी और कहा कि कोई बात नहीं, यह चवन्नी मेरे पास है, तुम ले लो। कहकर नरेंद्र ने अपनी चवन्नी उसे दे दी और आगे बढ़ गया। चवन्नी उसे दे दी नरेंद्र ने और वो वहाँ से चला गया। अभी नरेंद्र कुछ दूर ही गया था कि सामने से एक मोटर आती दिखाई दी। अभी नरेंद्र थोड़े ही आगे पहुँचा था, थोड़ी दूर गया, तब वहाँ सामने से एक मोटर आती हुई दिखाई दी। एक छोटा सा बच्चा उस मोटर से बिल्कुल बेखबर चला जा रहा था। एक छोटा बच्चा था, उसे बेखबर यानी खबर न होना। एक छोटा लड़का था, उसे सामने से मोटर आ रही है वह उसने देखा नहीं और वह अपनी मस्ती में ही जा रहा था। उसने देखा ही नहीं कि सामने से मोटर आ रही है। नरेंद्र ने झपट कर उस बालक को खींच लिया। नरेंद्र ने झपट कर एकदम से उसे झपट कर उसे अपने पास खींच लिया, उसे बचा लिया। एक पल की देरी होती तो वह बालक मोटर के नीचे आ जाता। अगर एक पल की, एक सेकंड की भी अगर देरी होती तो वह बालक मोटर के नीचे आ जाता, मतलब कि उसका एक्सीडेंट हो जाता। इस झपटने की क्रिया में नरेंद्र के हाथ से शिवलिंग छूटकर गिर गया। ये झपटने की जो क्रिया हुई, वह उस लड़के को झपट कर बचाने गया, तब उसके हाथ में जो शिवलिंग था, जो उसने दो रुपये में खरीदा था, वह शिवलिंग उसके हाथ से छूट गया, गिर गया और टूट गया।
इस दौरान इकट्ठे हुए लोगों ने, लोगों में से किसी ने कहा, बेचारे का नुकसान हो गया। जहाँ वहाँ सब लोग इकट्ठे हो हो गए थे। वहाँ से किसी एक ने बोला कि बेचारे के, बेचारे का नुकसान हो गया। नरेंद्र का जो शिवलिंग टूटा, यह देखकर जो भीड़ इकट्ठा हुई थी उसमें से किसी एक ने कहा कि बेचारे का नुकसान हो गया। कितने चाव से खरीदा था शिवलिंग, उसने कितने प्यार से, कितनी खुशी से उसने यह शिवलिंग खरीदा था। यह सुनते ही नरेंद्र ने कहा, इसमें क्या, इस बालक की जान बचाना मेरा पहला कर्तव्य है। बच्चे ने, नरेंद्र ने ऐसा जवाब दिया कि तो क्या हुआ, अगर मेरा नुकसान हुआ तो क्या हुआ, उसमें कोई तकलीफ नहीं है। इस बालक की, इस बालक की जान बचाना, शिवलिंग टूटा तो टूटा, पर यह बालक की जान बच गई, यही मेरे लिए बहुत है। इसलिए वो कहता है कि इस बालक की जान बचाना ही मेरा पहला कर्तव्य है। कर्तव्य यानी फर्ज। वस्तु से भी व्यक्ति का जीवन ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर वस्तु शिवलिंग थी, शिवलिंग वस्तु थी, वस्तु से भी व्यक्ति का जीवन, वह बालक का जीवन ज़्यादा महत्वपूर्ण था। वस्तु की इतनी कीमत नहीं होती जितनी इंसान की जान की होती है। मानवता सबसे ऊपर है। मानवता यानी इंसानियत सबसे ऊपर है। बचपन से ही ऐसे ख्यालात रखने वाला नरेंद्र आगे चलकर स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुआ। बचपन से ही उसमें ऐसे ख्यालात, ऐसे विचार रखने वाला जो नरेंद्र, यह जो लड़का था नरेंद्र, जिसका हमने प्रसंग देखा, वह नरेंद्र आगे चलकर स्वामी विवेकानंद के नाम से प्रसिद्ध हुआ। यह जो नरेंद्र था वह हमारे स्वामी विवेकानंद थे। हम सभी स्वामी विवेकानंद को जानते हैं। तो यह लड़का स्वामी विवेकानंद के नाम से जाना गया। तो यह प्रसंग से हमें यह सीख मिलती है कि जैसे नरेंद्र स्वामी विवेकानंद ने अपनी वस्तु को छोड़कर किसी इंसान की जान बचाई, मानवता दिखाई, तो यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। हमें भी उनके इस प्रसंग से प्रेरणा लेनी चाहिए कि हम भी कोई निर्जीव वस्तु में ध्यान न देकर अगर कोई मुसीबत में है तो उनको बचाए, उनका उनका ध्यान रखें और वस्तु से ज़्यादा इंसान की जान की कीमत है। तो हमें सीखना चाहिए कि कोई अगर मुसीबत में कहीं कुछ घटना घट रही है तो अगर हमें मालूम है तो हमें उसमें से उसे बचाना चाहिए। तो विद्यार्थीगण, आप यह पहला जो प्रसंग है उसे समझे होंगे। आपको यह प्रसंग रीड करना है।